omshanti. इकतीस अक्टूबर के श्रोता में सबका स्वागत है। परमात्मा पिता कहते हैं, निराकार और साकार दोनों रूपों के यादगार को विधि पूर्वक मनाने वाली श्रेष्ठ आत्मा भवा। विस्तार में चलते हैं। दीपमाला अविनाशी अनेक जगे हुए दीपकों का यादगार है। जो हम दीपावली में बजाते हैं, दीपमाला जो मनाते हैं हम, दीप जगाना, दीपमाला बनाना, यह है दीपकों का यादगार, जगे हुए दीपकों का। आप चमकती हुई आत्माएँ दीपक की लौ मिसल दिखाई देती हो, जिसको कहते हैं इनलाइटनमेंट, आत्मिक अभिमान में रहना या आत्माभिमान में रहना, सोल कॉन्शियस रहना। इसलिए चमकती हुई आत्माएँ दिव्य ज्योति का यादगार स्थूल दीपक की ज्योति में दिखाया है। तो आत्मा जगी को हमने क्या कर दिया, भक्ति मार्ग में हमने इसको एक दिया जलाने के जैसे कर दिया। मतलब हर चीज़ को हमने एक फिजिकल फॉर्म दे दी। इसी तरीके से हमने भगवान दिखते नहीं तो उसको भी हमने फिजिकल फॉर्म देने की कोशिश करी। हमने देवताओं को भगवान मानना शुरू करा क्योंकि हमें कोई तथ्य चाहिए था, हमें कोई फिजिकल चाहिए था, हमें कोई सीइंग is believing जिसको कहते हैं कि हमें कोई एक फिजिकल चीज़ चाहिए जिसको हम देखें और हम माने कि हाँ ये है। लेकिन परमात्मा कहते हैं इसी में तुम्हारी बुद्धि बंद होनी शुरू हो गई। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं कि आपने दीपकों को सोल जो आत्मा है उसकी जागृति का एक निशान बना दिया आपने, एक तरीके से एक निशानी होगी वो। फिर परमात्मा कहते हैं कि इसलिए चमकती हुई आत्माएँ दिव्य ज्योति का यादगार स्थूल दीपक की ज्योति में दिखाया है। तो एक तरफ निराकारी आत्मा के रूप का यादगार है, दूसरी तरफ आपके ही भविष्य साकार दिव्य स्वरूप लक्ष्मी के रूप में यादगार है। तो हम याद करते हैं, लक्ष्मी जी को याद करते हैं, पूजा करते हैं उनको। तो दीप जलेगा तो आप लक्ष्मी नारायण जैसे बनेंगे। तो दीपक जलाना, <coughs> दीप जलाने से पहले हम क्या करते हैं, घर वर साफ करते हैं। घर साफ करते हैं मतलब कि मन को साफ करना, बुद्धि को साफ करना, अपवित्र संकल्प ना रखना, किसी से द्वेष ना रखना, किसी से वैर ना रखना, तब जाके दीपक जलेगा। दीप जला, दीपक जला, आप सोल कॉन्शियस हुए, आप प्रैक्टिस करते करते आत्माभिमानी प्रैक्टिस करते करते आप फिर देवता बन जाएंगे, लक्ष्मी नारायण बन जाएंगे। बस यही एक शॉर्ट फॉर्म में अगर आप बताया जाए, दीपावली का यही एक अर्थ है। दूसरी तरह, दूसरी तरफ आपके ही भविष्य साकार दिव्य स्वरूप लक्ष्मी के रूप में यादगार है। यही दीपमाला देव पद प्राप्त कराती है। तो आप श्रेष्ठ आत्माएं अपना यादगार स्वयं ही मना रहे हो। दीपावली मनाना ही मतलब कि अपने बारे में, अपनी ही स्टोरी को फिर से दोहराना, अपने ही जागृत अवस्था को याद करना। omshanti.